किसी के अस्तित्व को मिटाने की बजाय उसे शांति से जीने दो और खुद भी शांति से जियो, तभी आपका कल्याण संभव होगा। ये किसने कहा था? महावीर स्वामी ने। आप जानते होंगे कि जैन धर्म के, जैन धर्म में आप देखते हैं mahavir jayanti भी मनाई जाती है और ये भगवान की तरह इन्हें मानते भी हैं। तो आज हम लोग इन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं, महावीर स्वामी के जीवन परिचय के बारे में, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हैं कि महावीर स्वामी की Biography. इससे पहले हम लोगों ने देखा है कि बुद्ध को भी हम लोग देख चुके हैं, फिर आपके अशोक हों, चाहे आपका चंद्रगुप्त मौर्य हो, या फिर आपका चाणक्य हो, फिर चाहे आपका सिकंदर हो, और भी आपके देश के प्रधानमंत्रियों की, राष्ट्रपतियों की, और भी जो चर्चा में रहते हैं जैसे अन्ना हजारे हो गए, इन सब के बारे में मैं बात कर चुका हूँ बहुत विस्तार से। और याद रखिए, मैंने इतिहास से लेकर प्राचीन काल से लेकर पूरा मध्यकाल और वर्तमान की जितने भी चर्चा में लोग रहते हैं, जो भी महान हैं, जिनने कुछ किया है, जिनसे आपको प्रेरणा मिल सकती है, उन सब के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो Biography के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची है, उसी में सभी क्लासें डली हुई हैं। तो चलिए हम लोग स्वामी महा महावीर स्वामी के बारे में जानते हैं। और वैसे आप जानते होंगे कि जो जैन धर्म के 24वें तीर्थकर भगवान महावीर स्वामी हैं, इन्होंने आपने देखा है कि जीवन भर लोगों को सत्य अहिंसा के मार्ग पर चलने की शिक्षा भी दी, आपस में प्रेम भाव से मिलजुल कर रहने की बात की। अभी जो आपने मैंने बताया कि किसी के अस्तित्व को मिटाने की बजाय उसे शांति से जीने दो और खुद भी शांति से जियो, तभी आपका कल्याण संभव होगा। आज हम देखते हैं कि ना तो सामने वाले को हम लोग शांति से जीने दे रहे हैं और ना ही खुद शांति शांति से जी रहे हैं। जहाँ देखिए आप लोग दूसरे एक दूसरे को गिराने की बात की जाती है। तो ये मुझे नहीं लगता है कि कोई धर्म आपका जैन धर्म हो, फिर चाहे आप हिंदू धर्म के किसी भी समाज से हो या फिर आप मुस्लिम हैं, किसी भी धर्म हो, मुझे नहीं लगता है कि कोई धर्म आपको लड़ा लड़ाने की बात करता हो। समझ रहे हैं आप लोग? हर धर्म में कुछ ना कुछ अच्छी सीख दी गई है, लेकिन हम मानते कहाँ हैं। अधिकतर लोगों को धर्म के बारे में अपने में मालूम ही नहीं रहता है। अब हमारे श्री राम भगवान को ही ले लीजिए, ये पुरुषोत्तम श्री राम, पुरुषों में उत्तम श्री राम, आप समझ रहे हैं? मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि अगर उनके जो जीवन उन्होंने जिया है, अगर उसे ना जीते तो वो एक राम यानी कि दशरथ के पुत्र बनकर राम रह जाते। समझ रहे हैं आप लोग? उनकी जिंदगी में जो घटनाएँ घटी, जिस तरह से उन्होंने अपना कर्म किया, उससे उन्हें भगवान बना दिया। उन कर्मों ने उन कर्मों ने उन्हें पुरुषोत्तम राम बना दिया। समझ रहे हैं आप लोग कि किस तरह से आप फिल्मी दुनिया में देखते हैं, मूवियों में देखते हैं, इस तरह से नहीं, आप एक जगह उनकी जगह अपने आप को कभी रख कर देखिए।
देखिए कभी अपने आप को कि एक लड़के का जन्म जन्म होता है, उसके बाद आप देखते हैं कि कुछ समय बाद उसकी शादी होती है, फिर आप देखते हैं कि वनवास के लिए निकल जाते हैं। वनवास निकलने का मतलब वहाँ पिकनिक पिकनिक मंगाने नहीं गए हुए थे वो। आप जो टीवियों में देखते हैं, एक जंगल का मतलब आप समझ रहे हैं। उसके बाद आप देखते हैं कि एक श्रीलंका से कोई आता है और उसकी बीवी को हर ले जाता है। आप समझिए उस समय सूचना की इस तरह कोई व्यवस्था भी नहीं थी, न्यूज़पेपर भी नहीं थे कि मालूम चल जाए कि सीता माता का हरण कौन कर ले गया। फिर वो तमिल सेनाएं बनाता है और जाके श्रीलंका से पत्नी को जीतकर, यानी कि उसे हराकर रावण को, अपनी पत्नी को वापस लाता है। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि पत्नी को दोबारा आप किसी भी परिस्थितियों के कारण दोबारा जंगल में छुड़वा दिया जाता है। उसके बाद आपने देखा है कि अपने बेटों से युद्ध करना पड़ता है, तब जाके आज हम लोग उन्हें भगवान मान रहे हैं, हम लोग पूज रहे हैं। तो याद रखिए अपने कर, आप भी इस समय भी भगवान बन सकता है, कोई दो राय नहीं है। आप लोग किसी के लिए, दूसरे के लिए जिया करिएगा, देखिए वो आपको भगवान मानने लगेगा, समझ रहे? तो चलिए आज हम लोग महावीर स्वामी के बारे में जानते हैं। वैसे याद रखिए इनके जन्म के बारे में कई ग्रंथों में अलग-अलग इनकी जन्म तिथि बताई जाती है, तो आपको जन्म तिथि के बारे में ज़्यादा उलझना नहीं है। बस इनके जो उपदेश हैं, इनकी जो शिक्षा है, जो हमें सिखा सकती है कुछ, उससे हमें सीख लेनी है बस। इनके प्रारंभिक जीवन की बात करें तो जैन धर्म के महान तीर्थकर महावीर स्वामी पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व, पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व यानी कि बीसी में वैशाली गणतंत्र के क्षत्रिय कुंड, क्षत्रिय कुल नगर में इक्ष्वाकु वंश के राजा सिद्धार्थ और रानी तिसला के यहाँ चैत महीने की त्रयोदशी के दिन एक साधारण बालक के रूप में इनका जन्म होता है। तो आप कह सकते हैं कि इनका वंश कौन था? इक्ष्वाकु। और कहाँ? वैशाली में हुआ था इनका जन्म। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम तिसला था। माता का नाम क्या था? तिसला। भगवान महावीर कई नामों से जाना जाता है इन्हें। उनके कुछ प्रमुख नाम जैसे वर्धमान हो गया, महावीर, सन्मति, सैवर्ण आदि ये कुछ उनके महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण नाम हैं। महावीर स्वामी के भाई का नाम नंदीवर्धन था। क्या था? नंदीवर्धन। और अगर इनकी बहन का नाम बात करें तो सुदर्शना थी। बचपन से ही महावीर तेजस्वी और साहसी थे। शिक्षा पूरी होने के बाद इनके माता-पिता ने इनका विवाह राजकुमारी राजकुमारी यशोदा के साथ कर दिया। बाद में उन्हें एक पुत्री की प्राप्ति भी होती है, प्रिय दर्शना की, और उनका विवाह कर दिया जाता है जमली या फिर जमाली भी इसे बोलते हैं। ये इनका एक पारिवारिक पृष्ठभूमि हो गई, आप समझ रहे हैं जिस तरह से हमारी आपकी होती है।
अगर हम महावीर से जुड़ी विभिन्न चरण कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करें, कथाओं की, तो महावीर स्वामी जन्म और नाम संस्करण की बात करें, संस्कार की, तो महावीर स्वामी के जन्म के समय क्षत्रिय कुंड गांव में दस दिनों तक उत्सव मनाया गया। सारे मित्रों भाई बंधुओं को आमंत्रित किया गया, इसमें उनका खूब सत्कार भी किया गया। राजा सिद्धार्थ का कहना था कि जब से महावीर स्वामी का जन्म उनके परिवार में हुआ है तब से उनके धन धान्य कोष भंडार बल आदि सभी राज, राजकीय साधनों में बहुत वृद्धि हुई, तो उनकी सबकी सहमति से अपने पुत्र का नाम वर्धमान रखा है। ये भी हम लोग भी अपने दैनिक जीवन चर्या में बात करते रहते हैं कि हमारे बेटे का जन्म हुआ तो हमारे घर में ये आ गया, हमारे यहाँ बेटी का जन्म हुआ तो लक्ष्मी आई, इतना हमारी संपत्ति बढ़ गई, हमारा ये काम बढ़ गया, वो वो काम बढ़ गया। तो ये उस समय भी मान्यताएं थी। ठीक है। महावीर स्वामी के विवाह की अगर बात करें, कहा जाता है कि महावीर स्वामी अंतर्मुखी स्वभाव के थे और शुरुआत से ही उन्हें संसार के भोगों में कोई रुचि नहीं थी, परंतु माता-पिता की इच्छा के कारण उन्होंने वसंतपुर के महासामंत समरवीर की पुत्री यशोदा के साथ विवाह किया। उनकी एक पुत्री भी आप जानते हैं कि पहले भी बात कर चुका हूँ, प्रियदर्शना। एक बात और याद रखिए, क्या होता था कि पहले राजा महाराजा क्या किया करते थे कि जब भी गर्भ में आता था बच्चा उनका, तभी वो इस तरह के गुरुओं को बुलाकर उसकी भविष्यवाणी करवाते थे। तो इनका भी यही हुआ था कि आपने देखा है बुद्ध के बारे में भी बता दिया कि या तो वो धर्म उपदेशक बनेंगे और दुनिया को धर्म का एक रास्ता समझाएंगे या महान सम्राट बनेंगे। तो इनके बारे में भी ऐसे ही कहानी गढ़ी जाती है स्वामी महावीर स्वामी के बारे में। तो इनके पिता लोग क्या करते थे कि इनके जैसे राजा हैं तो जल्दी शादी कर दिया करते थे। और आज भी तो आप लोग देखते हैं कि अगर बेटा बिगड़ रहा है तो शादी जल्दी कर दी जाती है कि वो मोह माया में बीत जाए और आगे सभी काम छोड़ दे, सही रास्तों पर चलने लगे। समझ रहे हैं? महावीर स्वामी स्वामी का वैराग्य की अगर बात करें तो महावीर स्वामी के माता पिता की मृत्यु के पश्चात उनके मन में वैराग्य लेने की इच्छा जागृत हुई, परंतु जब उन्होंने इसके लिए अपने बड़े भाई से आज्ञा मांगी तो उन्होंने अपने भाई से कुछ समय रुकने का आग्रह किया। तब महावीर स्वामी ने जी ने अपने भाई की आज्ञा का मान रखते हुए दो वर्ष पश्चात यानी कि तीस वर्ष की आयु में वैराग्य लिया। याद रखिए, आज जैसे भाई नहीं थे कि आज आज्ञा आप नहीं मानते हैं, भाई कह रहा है कि इस दिशा में जाना है, आप दूसरी दिशा में जा रहे हैं। उस समय लकीर हुआ करती थी। आप श्री राम के मामले में ले लीजिए, फिर चाहे आप लोग रावण को ले लीजिए, मैं गलत नहीं, आप में सीख अगर जहां से भी मिल रही है ले लीजिए। अब रावण जैसे भाई आप देखिए कि कहीं किसी को मिलेंगे, कितनी वफादारी से साथ देते रहे। और कभी रामायण आप देखते हैं, आज की भी रामायण देखते हैं तो उनकी बातों को सुनिए, रावण के जो भी भाई हुए कि कितनी अच्छी बात करते हैं। आपने सुना होगा कि कुंभकर्ण जब राम से युद्ध करने के लिए जाते हैं युद्ध क्षेत्र में, तो कहते हैं कि वो भाई का साथ देना, अच्छे में तो हर कोई साथ दे देता है, जब भाई बुरा है, मालूम है कि ये गलत रास्ते पर जा रहा है, फिर भी उसका साथ देना यही भाई का कर्तव्य होता है। तो मेरा कहने का मतलब ये है सीधा सा कि हम जब अच्छा टाइम चल रहा हो हमारा, तो हजार लोग बिना साथ दिए साथ मांगे भी साथ देने लगते हैं। जब आपका बुरा वक्त चल रहा हो तो आप खुद देखते हैं कि आपका अगर साथ मांग भी रहे हैं आप लोग, तब भी लोग साथ छोड़कर चले जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, इतनी कम आयु में घर को त्याग कर केस लोच के जंगल में रहने लगे महावीर स्वामी। वहां उन्होंने बारह वर्ष के कठोर तप के बाद जम्मक में ऋजुपालिका नदी के तट पर एक साल वृक्ष के नीचे सच्चा ज्ञान प्राप्त किया। तो इस नदी को भी याद रखिए, ऋजुपालिका। और एक बात और बताऊं, ये राजा महाराजा थे, इनके पास क्या सुविधा नहीं थी। सोचिए, आज के दिन में हम लोग सोचते हैं कि दो चार आप कुछ ही प्रॉपर्टी हुई, अगर माँ बाप ने खड़ी भी कर दी तो हम उसी में लीन हो जाते हैं, हम आगे कुछ सोचते ही नहीं हैं। और इनको सोचिए कि एक साम्राज्य छोड़ने के बाद जा रहे हैं, जंगल चले जाते हैं। इसके बाद उन्हें केवलिन नाम से जाना गया और उनके उपदेश चारों ओर फैलने लगे। बड़े भाई, बड़े बड़े राजा महा महास्वामी महावीर स्वामी के अनुयायी बने और उनमें से आप लोग बिंबिसार को भी देखते हैं। बिंबिसार भी एक शासक था, ये भी महावीर स्वामी का अनुयायी बना। एक बात और आपको याद दिलाऊं कि देखिए, अगर राम होते या फिर किसी को भी आप ले लीजिए, फिर चाहे आप लोग अभी भी आपके स्वतंत्रता सेनानियों को ले लीजिए, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, अगर ये शादी करते हो सकता है कि दो चार बच्चे पैदा कर देते, एक परिवार बसा देते, लेकिन इतिहास इन्हें कभी याद नहीं रखता। आज हम लोग पढ़ते हैं उनके बारे में, ये कभी नहीं याद रखता। आज भी आप देख रहे हैं 135 करोड़ के करीब आपकी जनसंख्या है देश की, डेली लाखों लोग मर रहे हैं, कौन याद रखता है? रखता है? आपको मालूम है कि कोई याद रखता है? देखिए, जो आप कर्म करते हैं और जिस हिसाब से आप जीते हैं उसी हिसाब से इतिहास आपको याद रखता है। आज आप देख रहे हैं कि सामने के वाले के साथ कुछ गलत हो रहा है, कोई किसी को पीट रहा है, तो हम तमाशा देख के निकल जाते हैं। किसी गरीब के ऊपर अत्याचार हो रहा है तो हम ताली बजा के निकल जाते हैं। एक जिंदा लाश बनकर हम लोग देखते रहते हैं।
अगर यही आप सोचिए कि आज़ादी से पहले के जो भी स्वतंत्रता सेनानी हुए, जो भी हमारे देश के नेता हुए, अगर वो भी यही सोचते तो शायद आज हम लोग गुलाम होते, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। उन्हें मालूम था कि मौत है आगे, अंग्रेजों से मतलब टक्कर लेना यानी कि मौत को अपने बुलावा देना। हंसते हंसते कई लोगों को आप देखते हैं कि फांसी के फंदे को झूल गए आज़ादी के लिए सिर्फ। तो कुछ देखिए, तभी उन्हें याद रख रहे हैं। हम लोग बड़े अच्छे से पढ़ते हैं, उनकी जो भी जयंती होती है उसे बड़े हम लोग अच्छे से मनाते हैं। तो आप पर निर्भर करता है आप क्या करते हैं। बाद में आप देखते हैं कि 30 वर्ष तक महावीर स्वामी ने त्याग, त्याग, प्रेम, अहिंसा का संदेश फैलाया और बाद में वे जैन धर्म के 24वें तीर्थकर बने और विश्व के श्रेष्ठ महात्माओं में शुमार हुए। और आप जानते हैं कि जो अहिंसा की बात की जाती है, गांधी जी ने तो आप समझिए कि भारत में 1817 में जो चंपारण का आंदोलन होता है तब आकर अहिंसा का प्रयोग किया गांधी जी ने। लेकिन आप देख रहे हैं कि 2000 से पच्चीस, दो हज़ार पच्चीस सौ साल पहले की बात है कि अहिंसा का रास्ता इन्होंने चुना, इन्होंने बताया कि ये है अहिंसा। आज जो हम लोग बात करते रहते हैं गांधी जी के अहिंसा के सिद्धांत की, तो इन लोगों की देन है, महात्मा बुद्ध की, महावीर स्वामी की। आगे चलते हम लोग, उपसर्ग अभिग्रह केवल ज्ञान। 30 वर्ष की आयु में महावीर स्वामी ने पूर्ण संयम रखकर श्रवण मर गए, श्रवण बन गए तथा दीक्षा लेते ही उन्हें मन पर्याय का ज्ञान हो गया। दीक्षा लेने के बाद महावीर स्वामी जी ने बहुत कठिन तपस्या की और विभिन्न कठिन उपसर्गों की को समता भाव से ग्रहण किया। इसे आप लोग भी अभी भी देखते हैं कि अगर आप मेहनत कर रहे हैं, आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो कहते हैं ना कि वो जितना पसीना में रहोगे, जितना आप मेहनत करोगे, उतना ही एक दिन आप चमकोगे, यानी कि एक अच्छी तरक्की पाओगे। समझ रहे हैं? मुझे नहीं लगता है कि मेहनत आपकी बेकार जाती हो। अगर आप पढ़ते हैं और तैयारी अच्छे से करते हैं तो आप सेलेक्ट होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। या फिर किसी भी क्षेत्र को आप ले लीजिए, एक सामान्य सा बात लीजिए कि आप खाना बना रहे हैं तो क्या खाना आपको वो मिलेगा नहीं? ऐसा तो है नहीं कि कोई खाना उठा के भाग जाए। देखिए, अगर घर से आप निकल गए तो अपनी मंजिल तक पहुंचने में आपको कितनी भी बाधाएं हैं, कोई नहीं रोक सकता है। ये अलग बात है कि कई लोग क्या करते हैं कि किसी एक को बहाना बना लेते हैं कि मैं इस समस्या के कारण सफल नहीं हो पाया हूँ। देखिए, समस्याएं कभी भी जीवन में आती रहती हैं, हमेशा आती रहती हैं। कई लोगों को आप याद रखते हैं, क्यों रखते हैं? क्योंकि उनकी जीवन ही पूरी समस्याओं से बीती है। मैं तो कहता हूँ कि भगवान श्री राम के बारे में आप लोग कभी पढ़िए, उनकी पूरी जिंदगी ही समस्याओं से भरी रही हुई है। वो कितने स्वयं, मतलब उनका क्या स्वभाव था। देखते हैं आप लोग हंसते रहते हैं। कभी हम लोग टीवी चलिए रामायण उनके जो ग्रंथ हैं उन्हें मत पढ़िए, मैं तो कहता हूँ जो सीरियल आया हुआ है उसे ही देख लीजिए आप लोग, उसमें भी बहुत कुछ बताया गया है।
आगे आपका साधना के बारहवें वर्ष में महावीर स्वामी जी मेडिया ग्राम से कौशाम्बी आए। तब उन्होंने पोष कृष्णा प्रतिपदा के दिन एक बहुत ही कठिन अभिग्रह धारण किया। इसके पश्चात साढ़े बारह वर्ष की कठिन तपस्या और साधना के बाद रिजु बालुका या फिर रिजु पालिका भी कहते हैं इस नदी को, रिजु बालुका नदी के किनारे महावीर स्वामी जी को साल वृक्ष के नीचे बैसा बैसाख शुक्ल दशमी के दिन केवल यानी कि ज्ञान ज्ञान केवल दर्शन की उपलब्धि हुई। केवल ज्ञान को कहते हैं केवल, ठीक है। महावीर और जैन धर्म के बारे में अगर बात करूं तो महावीर को वीर, अतिवीर, सन्मति के नाम से भी आप लोग जानते हैं। वे महावीर स्वामी ही थे जिनके कारण तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों ने एक विशाल धर्म जैन धर्म का धारण रूप लिया है। जैन धर्म आज का नहीं है, आप सोचिए बहुत पुराना है, लेकिन सबसे ज़्यादा किसके टाइम में इसे एक तरह से चर्चा में रहा है, फैला महावीर के कारण ही। भगवान महावीर के जन्म स्थान को लेकर विद्वानों में कई मत भी प्रचलित हैं, लेकिन उनके भारत में अवतरण को लेकर वे एक मत हैं। वे भगवान महावीर के कार्यकाल को इराक के जराथुष्ट्र, फिलिस्तीन के जेरेमिया और चीन के कन्फ्यूशियस तथा लाओत्सो और यूनान के पाइथागोरस, प्लेटो और सुकरात के समकालीन मानते हैं। भारतवर्ष को महावीर स्वामी ने गहरे गहरे तक प्रभावित किया। उनकी शिक्षाओं से तत्कालीन तत्कालीन राजवंश खासे प्रभावित हुए। ढेरों राजाओं ने जैन धर्म को अपना राजधर्म भी बनाया। बिंबिसार और चंद्रगुप्त मौर्य के नाम को आप जानते हैं, इन्होंने जैन धर्म को प्रमुखता भी दी हुई है। इसमें इन्हें राजवंशों में प्रमुखता से लिया गया इस धर्म को, समझ रहे हैं। जो जैन धर्म के अनुयायी बने, भगवान महावीर ने अहिंसा को जैन धर्म का आधार भी बनाया। उन्होंने तत्कालीन हिंदू समाज में व्याप्त जाति प्रथा का विरोध भी किया, सबको समान मानने पर जोर भी दिया। आज आप लोग संविधान में बात करते हैं मौलिक अधिकारों की, समान मानने का अधिकार भी आपको दिया है कि सबके साथ सबके साथ अच्छा व्यवहार किया जाए, कानून के समक्ष सबकी समान समानता, यानी कि किसी के साथ कोई भेदभाव ना किया जाए। तो आप समझिए, एक तरह से आप कह सकते हैं कि महावीर स्वामी के समान मानने का अधिकार, समझ रहे हैं, ये इन्हीं के उपदेशों से प्रभावित है। उन्होंने जियो और जीने दो के सिद्धांत पर जोर दिया। सबके एक नजर, सबको एक समान नजर में देखने वाले भगवान महावीर अहिंसा और अपरिग्रह की साक्षात साक्षात मूर्ति थे। वे किसी को भी दु, कोई दुखी नहीं देना चाहते थे। और आज हम लोग देखते हैं कि हम दूसरे को दुख देकर इतना खुश होते हैं जैसे मैंने दुनिया का सबसे सब कुछ पा लिया हो।
एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए, मैं इतना कहता हूं कि आप खुशी, अगर आपको लगता है कि आप दूसरे को दुख देकर आप खुशियां मना लेते हो तो आप इंसान नहीं हो सकते हो। ठीक है, हो सकता है दो पल के लिए आप खुशियां मना लो, लेकिन ज़िंदगी भर आप कभी खुश नहीं रह सकते हो, क्योंकि आपके पास कोई हक नहीं है कि किसी की खुशियां छीनें या किसी को आप गिराएं या किसी की ज़िंदगी से खेलें। आप लोग समझ रहे हैं? तो अपने जिया करिए, मतलब आप खुद अपनी ज़िंदगी पर मतलब फोकस करिए ना, दूसरे को गिराने में क्या फ़र्क पड़ता है, वो क्या उखाड़ लोगे? अगर आपकी वजह से, चलिए मान लेता हूँ कि सामने वाला मर जाता है, आप पर भरोसा करता है, आपको उसका भरोसा तोड़ते हैं, या मान लीजिए आपने उसे किसी भी तरह से चोट पहुंचाई, वो मर जाता है, चलिए उसका जो हुआ अच्छी बात है, लेकिन क्या आपने क्या उखाड़ लिया? ऐसा तो है नहीं कि अमर हो गए आप लोग, समझ रहे हैं? कम से कम इंसानियत मानवता थोड़ी तो रखनी चाहिए, मेरा मानना है सब। महावीर स्वामी के उपदेशों की अगर बात करें हम लोग, तो भगवान महावीर ने अहिंसा, तप, संयम, पांच महाव्रत, पांच समति, तीन गुप्ति, अनेकांत, अपरिग्रह और आत्मवाद का संदेश दिया। महावीर स्वामी जी ने यज्ञ के नाम पर होने वाली पशु बलि, पशु पक्षी, नर बलि का पूर्ण रूप से विरोध किया। जो आप देखते हैं आज भी आप लोग इस तरह की पशु बलि की बात करते रहते हैं, कहीं भैंसा चढ़ता है, कहीं बकरे की बलि दी जाती है, बकरी की बलि दी जाती है। तो इन सब का विरोध किया किसने? महावीर स्वामी साहब ने। आप सोचिए कि उनमें भी तो जान है, और वो तो मुझे लगता है अपना बेहतर, हम लोगों से बेहतर धर्म निभाते हैं। पशु पक्षी, एक गाय को आप लोग पालिए, आप उसे खिलाएंगे, दूध देगी आपको, लेकिन एक इंसान को आप पालिए, मुझे लगता है वो अपना कभी धर्म नहीं निभाता है। इस समय आप देखते हैं कि जिस थाली में खाते हैं उसी में क्या कहते हैं, छेद कर देते हैं, यानी कि उसी को मिटा देते हैं। कोई अगर आपका हाथ पकड़ रहा है तो उसी के हाथ को खा जाएंगे। अभी कभी सुन रहा था, कुछ ही दिन पहले एक आर्टिकल निकला हुआ था कि एक कुत्ते ने एक इंसान की जन्म जान बचाई। ये तो आपने हरकत सुना होगा, इस तरह की कहानी आप कम ही सुनते हैं, लेकिन ये जरूर सुनते हैं कि एक इंसान ने चार कुत्तों को मार दिया या फिर किसी पशु को मार दिया, किसी पशु को कुछ कर दिया। इस तरह की घटनाएं आप लोग सुनते रहते हैं। तो इंसान पता नहीं कहाँ जा रहा है। तो इन्होंने पशु बलि और नर बलि की पूर्ण रूप से विरोध भी किया। सभी जाति और धर्मों के लोगों को धर्म पालन करने का अधिकार भी बतलाया। महावीर स्वामी जी ने उस समय जाति पाति और लिंग भेद को मिटाने के लिए उपदेश भी दिए। आज भी आप देखते रहते हैं, आज भी आप सुनते रहते हैं कि किसी को घोड़े पर नहीं बैठने दिया, घोड़ी पर नहीं बैठने दिया, किसी को शमशान में सब नहीं जलाने दिया, किसी को आप देखते हैं किसी तरह का भेदभाव करते रहते हैं।
समझ रहे हैं? तो मतलब आप समझिए कि दो से ढाई साल पहले इस तरह की बात की गई, जाति पाति की, लिंग भेद की, मिटाने की। आज भी हम देखते हैं कि महिलाओं के साथ कितना भेदभाव किया जाता है। आज तक हम लोग उनके मतलब भगवान स्वामी महावीर साहब के उपदेशों को समझ नहीं पाए हम लोग। आज आप देखते हैं कि भगवानों के नाम पर राजनीति की जाती है। तो मैं तो कहता हूँ आप मुस्लिम हैं, कोई भी धर्म, किसी भी हिंदू धर्म है या कोई भी ईसाई, आप किसी भी धर्म के हैं, एक बार मैं इतना ही कहूँगा कि आप लोग अपने धर्म में जाकर देखिए, कहीं आपको ऐसा मिल जाए कि किसी के धर्म को नीचा दिखाना या किसी को गिराना, किसी के साथ बुरा करना, तो मुझे बताइएगा आप लोग। हिंदू धर्म को कभी मैं देखिए बाकी धर्मों के बारे में नहीं जानता हूँ, लेकिन हाँ हिंदू धर्म के बारे में मैंने कुछ बहुत कुछ पढ़ा भी है और बहुत कुछ अभी भी पढ़ता रहता हूँ। लॉकडाउन के टाइम आपने शायद नहीं ध्यान दिया होगा, लेकिन मैंने पूरे रामायण को आपके जो एपिसोड आए हुए हैं एपिसोड, उन्हें भी मैंने बेहतर तरीके से देखा, उसमें भी बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे, और मैंने रामायण को भी देखा। तो आप लोग देखिए, उसमें कभी नहीं बताया गया है कि किसी तरह से कहते हैं कि रावण को मारने के बाद राम एक साल के लिए तपस्या यानी कि प्रायश्चित करने लगे। तो उनके जो लक्ष्मण साहब थे उन्होंने कहा कि आप पागल हैं, आप लोगों ने मतलब जिसने सीता माता का हरण किया हुआ है आप उसके मरने की पश्चाताप कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि दस में उसमें नौ गुण खराब थे, लेकिन एक वो भक्त था, इसलिए मैंने एक भक्त को भी मारा, इसलिए मैं प्रायश्चित कर रहा हूं। आप समझ रहे हैं? तो मतलब उनके जिन रास्तों पर हम लोग राजनीति कर रहे हैं, कम से कम हमें मालूम तो होना चाहिए कि हम आखिर ऐसा कर रहे हैं। अभी किसी ने मुझे कल ही परसों मैसेज किया हुआ था, इस तरह की बातों को मैं वैसे ही बताता नहीं हूँ, कई लोग करते रहते हैं। कोई बता रहा था कि वो कि सर वो क्या हुआ कि अभी युवा नेता बनाए गए हैं, एमपी यूपी सब जगह इस तरह की युवा नेता, मंत्री, महामंत्री, कोई प्रधानमंत्री, पता नहीं किस किस तरह से, एक तरह से राजनीति है कि सभी को जोड़कर वोट बैंक की राजनीति बढ़ाना। तो बोल रहा था कि वो कोई लड़की थी, बता रही थी कि वो कन्या पाठशाला है कोई, मतलब लड़कियों के लिए स्पेशल स्कूल नहीं होते हैं, केवल उसमें लड़कियां ही पढ़ती हैं। तो उसके सामने एक महामंत्री साहब हैं, किसी भी पार्टी के हों, मैं नाम में कुछ अच्छा भी नहीं लगता है किसी पार्टी का नाम लेने में, क्योंकि कोई दूध की धुली नहीं हुई है। तो बोलती है वो लड़कियों को परेशान करता है। मतलब आप सोचिए कि साल अभी इनके बारे में क्या बोला जाए कि नेता आप कम से कम है, नेता का एक मतलब क्या समझते हो? मतलब लड़कियों को तुम मतलब परेशान कर रहे हैं, तुम्हारी हालत तो उस कुत्ते से बुरी है, मुझे लगता है कि जिसके चलते हम लोग रास्ता भी बदल देते हैं कि ये काट लेगा, ये काट लेगा।
तो आप समझ सकते हैं कि मतलब नेता बनने का इतना है कि तुम अपनी गाड़ी के सामने लिखवा दिया आपने युवा नेता, महामंत्री, प्रधानमंत्री, तो कम से कम आपको इज्जत सम्मान तो करना चाहिए सामने वाले से। ये हालत है हमारे देश की। चलिए खैर छोड़िए, जो जैसा कर रहा है वैसा भुगतेगा। निर्वाण की बात करें तो कार्तिक मास की अमावस्या को रात्रि के समय महावीर स्वामी निर्वाण को प्राप्त हुए। निर्वाण के समय महावीर स्वामी जी की आयु बहत्तर वर्ष की थी। निर्वाण का कहने का मतलब होता है मेरा यहाँ की इनकी मृत्यु से लिया जाता है कि इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है, बहत्तर वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। 527 के करीब की बात है। अब बात कर लेते हैं, कुछ विशेष तथ्य भी हैं महावीर स्वामी के बारे में, भगवान महावीर स्वामी साहब के बारे में, तो इसे जान लेते हैं। भगवान महावीर के जियो और जीने दो के सिद्धांत को जन जन तक पहुंचाने के लिए जैन धर्म के अनुयायी हर वर्ष कार्तिक पूर्णिमा को त्योहार की तरह मनाते हैं। इस अवसर पर वह दीपक प्रज्वलित भी करते हैं। जैन धर्म के अनुयायियों के लिए उन्होंने पांच व्रत दिए, जिसमें अहिंसा, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। अपनी सभी इंद्रियों पर विजय पाने प्राप्त कर लेने की वजह से जितेंद्रिय या फिर जिन कहलाए, यानी कि सभी इंद्रियों को जीतने के बाद जिन कहलाते हैं। जिनसे ही जैन धर्म को अपना नाम मिला। जैन धर्म के गुरुओं के अनुसार भगवान महावीर के कुल ग्यारह गणधर थे, जिनमें गौतम स्वामी पहले गणधर थे। भगवान महावीर स्वामी ने पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व के कार्तिक कृष्णा द्वितीय तिथि को अपने देह का त्याग किया। देह त्याग के समय उनकी आयु बहत्तर वर्ष की थी, यानी कि उनके धरती छोड़ने के बाद। बिहार के पावापुरी जहां उन्होंने अपना देह को छोड़ा, जैन अनुयायियों के लिए यह पवित्र स्थल की तरह पूछते हैं आज भी। भगवान महावीर की मृत्यु के 200 साल बाद जैन धर्म श्वेतांबर और दिगंबर दो संप्रदायों में बट गया। श्वेतांबर यानी कि श्वेत धारण वस्त्र धारण करने वाले, दिगंबर यानी कि जो नग्न रहते हैं। दिगर दिगंबर संप्रदाय के जैन संत वस्त्रों का त्याग कर देते हैं, इसलिए दिगंबर कहलाते हैं, और जबकि श्वेतांबर संप्रदाय के संत श्वेत वस्त्र धारण कर लेते हैं, इसलिए श्वेतांबर कहलाते हैं। भगवान महावीर स्वामी जी की शिक्षाओं की अगर बात करें तो भगवान महावीर द्वारा दिए गए पंचशील सिद्धांत ही जैन धर्म का आधार बने। इस सिद्धांत को अपना कर एक अनुयायी सच्चा जैन अनुयायी बन सकता है। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह को पंचशील कहा जाता है। क्या कहते हैं? पंचशील। सत्य, सत्य क्या है?
भगवान महावीर ने सत्य को महान बताया। उनके अनुसार सत्य इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली है और एक अच्छे इंसान को किसी भी हालत में सच का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। एक बेहतर इंसान इंसान बनने के लिए जरूरी है कि हर परिस्थिति में सच बोला जाए। और वैसे भी आज अगर आप बात की जाए तो मैं कहता हूँ सच हमेशा अच्छा भी होता है। समझ रहे हैं, जब हम लोग सच बोलते हैं अपने जीवन में तो कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आज आप लोगों से मैंने जो बोला, अगर वो उसमें सच्चाई है तो मुझे याद नहीं रखना कि कल किसी कोई बच्चा पूछ ले कि सर आपने कल ये बोला था या आज आपने ये बोला है, तो मैं देखिए अपनी बातों पर टिका रहूँगा क्योंकि मैं सत्य बोल रहा हूँ, सही बोल रहा हूँ, जो हकीकत है। अगर आप मैं झूठ बोलता हूँ तो मुझे याद रखना होगा कि मैंने कल झूठ क्या बोला था, आज कोई हमसे पूछ रहा है तो आज हमें क्या बोलना पड़ेगा। तो ये भी फायदा रहता है, समझ रहे हैं सच, सच का या सत्य का। अहिंसा की अगर बात करें हम लोग तो दूसरों के प्रति हिंसा की भावना नहीं रखनी चाहिए। जितना प्रेम हम खुद से करते हैं उतना ही प्रेम दूसरों से भी करें, अहिंसा का पालन करें। अस्तेय, दूसरे की वस्तुओं को चुराना या चोरी करना, दूसरे की चीज़ों की इच्छा करना महापाप है। जो मिला है उसी उसमें ही संतुष्ट रहें। इस बात को मैं अपनी ज़िंदगी में ज़रूर फॉलो करता हूँ। आप लोग मानिए या ना मानिए, हम आज भी स्लीपर पहनकर निकल जाते हैं कहीं भी, कोई फर्क नहीं पड़ता है यार। कौन तुम्हें मतलब कोई अगर आपके पास कपड़े नहीं हैं तो कौन दे जाएगा क्या, समझ रहे हैं? तो मेरे पास अगर दस रुपये हैं तो उसमें संतुष्ट रहना सीखिए। ठीक है, मेरे पास फ़ोन नहीं है, मेरे मेरे पास एप्पल का फ़ोन नहीं है या मेरे पास कुछ नहीं है, तो अगर मैं इसकी चाह भी रखूं तो क्या उखाड़ लूँगा। देखिए, जब मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, दुख ही देगा मुझे। तो जो मेरे पास है उसी में संतुष्टि रखिए। ब्रह्मचर्य, महावीर जी के अनुसार जीवन में ब्रह्मचर्य का पालन करना सबसे कठिन है। जो भी मनुष्य इसको अपने जीवन में स्थान देता है वो मोक्ष प्राप्त करता है। देखिए, ऐसे हम मैं ये नहीं कहूँगा कि आप घर परिवार छोड़कर जंगल में निकल जाइएगा, नहीं, इतना मैं इतना महान भी नहीं हूँ, इतना कह भी नहीं सकता हूँ। आप गए, ये दुनिया नश्वर है, चीज़ों के प्रति मोह ही आपको दुखों का कारण है। सच्चे इंसान किसी भी संसारिक चीज़ों का मोह नहीं रख मोह नहीं करते हैं। याद रखिए, मुझे लगता है कि आज अगर चाह ना हो कि हम सफल नहीं होंगे आगे, तो लोग कर्म ही नहीं करेंगे। तो आज के समय में इसकी परिभाषा बदल चुकी है। आज आप लोग तैयारी इसलिए करते हैं किसी एग्जाम की क्योंकि आपको नौकरी चाहिए होती है। आपको अगर मालूम हो कि नौकरी नहीं मिलेगी तो आप कभी तैयारी नहीं करेंगे। आपको मालूम है कि काम के बदले पैसा नहीं मिलेगा तो आप कभी भी काम नहीं करेंगे। समझ रहे हैं? कुछ महावीर स्वामी के अनमोल कथन भी हैं जो आपके जीवन में भी बहुत कुछ सिखाएंगे।
वैसे महावीर ने, महावीर स्वामी साहब ने शिक्षाओं और उपदेशों के माध्यम से लोगों को अपने जीवन में सफलता हासिल करने का मंत्र भी बताया और कई प्रेरणादायक अनमोल कथन भी हैं। मनुष्य को जियो और जीने दो के संदेश का पर कायम रहना चाहिए। किसी को भी दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। सभी के जीवन उनके लिए अनमोल होता है। मैंने बताया ना कि आज आप देखेंगे इस तरह इसके बिल्कुल उलट में है। हम जब तक किसी को दुख नहीं पहुंचाते हैं, किसी को आप एक हानि नहीं पहुंचाते हैं, तब तक हमें शांति नहीं मिलती है। लेकिन ये शांति कुछ ज़्यादा दिनों तक नहीं टिक के रह सकती है। मैं देखिए अपने जीवन में ऐसे ऐसे लोगों को देखा है मैंने कि जिन्होंने ज़िंदगी भर मार काट करते रहे, आज वो ये कहते हैं कि ये गलत है। ज़िंदगी के लास्ट टाइम पर उनसे पूछे कि उन्होंने जो काम किया है उन्हें पछतावा है, रोते हैं बैठ के। कई लोगों को मैं जानता हूं कि कई लोगों ने किसी के भरोसे को तोड़ा या इस तरह की घटनाएं आम बात है, तो आज भी वो अब संतुष्ट नहीं है, वो भी आज देखते हैं बैठ के रोते हैं। देखिए एक समय में आप क्या रहता है कि अभी हो सकता है कि आप जवान हैं तो आप कुछ ध्यान में ना दें, लेकिन एक समय के आने के बाद सब कुछ सोचते हैं, हम दोबारा पुरानी ज़िंदगी में चले चलने लगते हैं और तब हमें दुख होता है सबसे ज़्यादा। फिर अगला इनका कोट है यानी कि उपदेश है कि खुद पर जीत हासिल करना लाखों शत्रुओं पर जीत हासिल करने से बेहतर है। आप समझिए कि खुद को जीत लिया जिसने, उसने ज़िंदगी सफल बना ली है। आप भी देखते हैं कि कभी आपको लगने लगता है कि मोबाइल चला लें, कभी अपने लग, को लगने लगता है कि व्हाट्सअप खोल लें, तो अपने आप पर अगर आपने काबू कर लिया अपने आप को कि क्या करना है क्या नहीं करना है, तो मुझे लगता है कि आप कुछ भी कर सकते हैं ज़िंदगी में। सभी के प्रति दया रखो, नफरत घृणा करने से सर्वनाश होता है। ये भी भगवान स्वामी का ही, महावीर स्वामी का ही कथन है, यानी कि उपदेश है। ये हाल है। आगे है आत्मा अजर अमर है, जो कि अकेली ही आती है अकेली ही जाती है। उनका नो ना कोई साथ देता है ना ही कोई दोस्त बनता है, दोस्त बनता है। समझ रहे हैं? मुझे लगता है कि आप अपने कर्म करिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप घर परिवार छोड़ दीजिए या अपना दान दे दीजिए पूरा घर परिवार। ठीक है, आप दस रुपये कमा रहे हैं, दो रुपये अगर खर्च कर देते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। मैंने देखा है कि अपने परिवार में हम लोग दस से बारह हज़ार के भी पटाखे लगा देते हैं आग बच्चों को दीपावली पर। चलिए मान लेते हैं कि एक हज़ार के भी आप खरीद रहे हैं तो कम से कम सौ रुपये की किसी, किसी गरीब बस्ती में अगर किसी बच्चों को दे आते हैं तो मुझे लगता है कि उनकी खुशी के लिए इससे बड़ा कोई दिन नहीं होगा और आपको भी दुआएं देंगे।
फिर आपका मन है आप जो भी करें करना चाहें कर सकते हैं। क्रोध हमेशा ही अधिक क्रोध को जन्म देता है, जबकि क्षमा और प्रेम हमेशा अधिक क्षमा और प्रेम को जन्म देते हैं। वैसे कहा तो बहुत कुछ गया है, लेकिन आप लोग फॉलो करें तब तो। मुझे तो ये बताएं कि राम, भगवान राम के नाम पर राजनीति करने वाले कभी भी एक, कहीं भी एक ऐसा शब्द बता दें जिससे भगवान राम ने ये कहा हो कि आप किसी के धर्म को नीचा दिखाइए या किसी को आप लोग हानि पहुंचाइए। कहीं भी आप देखिए, कहीं भी आप लोग देख लीजिए। देखिए, मुझे अगर मैं मानूं तो एक बात जरूर कहूँगा कि अगर मैं भगवान को नहीं मानता हूँ और गलती करता हूँ कोई, तो मुझ पर पाप कम ही लगेगा। लेकिन मैं अगर भगवान को मानता हूँ, भगवान के उपदेशों को जानता हूँ, अगर फिर भी गलती करता हूँ तो मुझे नहीं लगता है कि भगवान इसके लिए मुझे माफ़ करेंगे, क्योंकि सब जानते हुए गलती करना एक अलग बात है। समझ रहे हैं कि मतलब आप जान रहे हैं कि ये गलत है, फिर भी आप गलत कर रहे हैं, तो मुझे लगता है इसके लिए हम लोग माफ़ी के काबिल कभी नहीं होंगे। तो चलिए, ये थी महावीर स्वामी की Biography. आगे भी हम लोग बात करेंगे, आपकी बात करते रहेंगे, सभी लोगों के बारे में बात करेंगे। किसी को इतिहास में जो भी हुआ है, महाराजा, राजा, भगवान, किसी को नहीं छोड़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक नई Biography के साथ हम लोग अगली क्लास में।